तो आज का पहला क्वेश्चन है कि भारत के अड़तालीसवें मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया जाएगा? ऑप्शन है शरद अरविंद बोबड़े, एन वी रमना, कमल नारायण सिंह और वाई वी चंद्रचूड़। क्या होगा इसका आंसर? तो इसका आंसर हो जाएगा छियालीस नंबर का B option, N V Ramana. ठीक है, तो सैंतालीस नंबर पे इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। छियालीस नंबर क्वेश्चन का जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है मुख्य न्यायाधीश के बारे में, तो भारत के पहले मुख्य न्यायाधीश कौन थे? हीरालाल जे कानिया। भारत के मुख्य न्यायाधीश को शपथ कौन दिलाता है? तो राष्ट्रपति दिलाते हैं। भारत के मुख्य न्यायाधीश अपना त्याग पत्र किसे देता है? तो राष्ट्रपति को देता है। भारत के अड़तालीस मुख्य न्यायाधीश कार्यकाल कितना होता है? पैंसठ वर्ष। संविधान के किस अनुच्छेद में भारत के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति के बारे में बताया गया है? तो आर्टिकल 124 के एक में बताया गया है। ठीक है, चलते अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण ए ए आई के नए अध्यक्ष कौन नियुक्त हुए हैं? विकास कुमार, संजीव कुमार, अमित गुप्ता, अखिलेश राय। क्या होगा इसका आंसर? तो सैंतालीस नंबर का आंसर हो जाएगा क्या? B option, Sanjeev Kumar. ठीक है, चलते अगला क्वेश्चन पे। इससे पहले इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं ए आई के बारे में। तो ए आई का फुल फॉर्म होता है एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया, भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण। ए आई का स्थापना एक अप्रैल उन्नीस सौ पंचानवे को हुआ था। मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है। अध्यक्ष संजीव कुमार है। ठीक है, अगला क्वेश्चन अड़तालीस नंबर क्वेश्चन, भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण यानी U I D A I के नए कार्यकारी अधिकारी सी ओ कौन बने हैं? विकास कुमार, सॉरी विकास गुप्ता, संजय कुमार, सौरभ गर्ग, आलोक वर्मा। क्या होगा इसका आंसर? तो अड़तालीस नंबर का आंसर होगा सौरभ गर्ग। ठीक है, सौरभ गर्ग आंसर हो जाएगा इसका। यू आई डी आई के बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। यू आई डी आई का फुल फॉर्म होता है unique identification authority of India, भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण, जिसका स्थापना हुआ था। इसका स्थापना इंपॉर्टेंट है 28 जनवरी 2009 को। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में, अध्यक्ष है इसका यानी सी ओ है इसका Saurabh Garg. Unique identification authority of India. अगला क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन के नए महानिदेशक किससे नियुक्त किया गया है? अजय माथुर, वी मुरलीधर, समीर शर्मा और रमेश कुमार। क्या होगा इसका आंसर? तो उनचास नंबर का आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन, अजय माथुर। ठीक है, अजय माथुर इस सवाल का आंसर हो जाएगा। अगला पचास नंबर क्वेश्चन से पहले इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। तो I S I का फुल, I S A का फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल सोलर एलियंस, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन। स्थापना इसका हुआ था, स्थापना हुआ था तीस नवंबर 2015 का, और मुख्यालय इसका गुरुग्राम हरियाणा में है, और महानिदेशक अजय कुमार माथुर है, जो कि इंपॉर्टेंट पॉइंट है।
पचास नंबर क्वेश्चन, विदेश मंत्रालय के नए प्रवक्ता कौन बने हैं? ऑप्शन है राकेश कुमार, सुमीर गुप्ता, राकेश अस्थाना, अद्रिम बगाची। क्या होगा इसका आंसर? तो पचास नंबर का आंसर होगा अद्रिम बगाची। अद्रिम बगाची को बनाया गया है विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता। ठीक है, अगला क्वेश्चन इक्यावन इक्यावन नंबर क्वेश्चन, भारतीय रेलवे बोर्ड के नए चेयरमैन और सीईओ कौन बने? ऑप्शन है वी मुरलीधर, सुनीत शर्मा, जयप्रकाश, विवेक बिंद्रा। तो इक्यावन नंबर का आंसर हो जाएगा सुनीत शर्मा। ठीक है, चलते हैं भारतीय रेलवे के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। तो भारतीय रेलवे का स्थापना हुआ तो 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन को, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। मुख्यालय नई दिल्ली में है। रेल मंत्री इसका अश्विनी वैष्णव है। रेलवे बोर्ड का अध्यक्ष और सीईओ सुमित शर्मा है। और पीएफएस महानिदेशक अरुण कुमार है। स्वतंत्र भारत के पहले रेल मंत्री जॉन मथाई है, जो एग्जाम में करोड़ बार पूछा जा चुका है। अगला क्वेश्चन, भारतीय मुक्केबाजी महासंघ के फिर से अध्यक्ष कौन बने हैं? ऑप्शन है अजय सिंह, विकास कुमार, वी मुरलीधर, एस मणिकुमार। तो इसका आंसर हो जाएगा Ajay Singh. B F I full form होता है boxing federation of India. Bharat में भारत में जितने जितने बॉक्सिंग खेल होते हैं सबको बी एफ आई रेगुलेट करता है, संचालन करता है। इसका स्थापना बी एफ आई का स्थापना हुआ था 25 फरवरी उन्नीस सौ उनचास को। इसका मुख्यालय गुरुग्राम हरियाणा में और इसका अध्यक्ष अजय सिंह। ठीक है, इस सारा का सारा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष कौन है? ऑप्शन है रंजीत ओझा, मनोज डे, जेपी नड्डा। तो जेपी नड्डा से क्या है, अध्यक्ष। चलिए बीजेपी के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। तो बीजेपी का स्थापना हुआ था आपका 6 अप्रैल 1980 को, ठीक, और मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है। और बीजेपी लोकसभा में नेता नरेंद्र मोदी है, बहुमत दल के नेता। बीजेपी राजस्थान में पीयूष गोयल है और बीजेपी लोकसभा में तीन से तीन सीटें होते हैं और राज्यसभा में अस्सी सीटें होते हैं। ठीक है, बीजेपी के पहले अध्यक्ष अटल बिहारी वाजपेयी थे। इस सारा का सारा इंपॉर्टेंट पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है आने वाले एग्जाम के लिए। चौवन नंबर क्वेश्चन, अखिल भारतीय शतरंज संघ ए आई सी एफ के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? विकास मल्होत्रा, वी मुरलीधर और के पलानीस्वामी, संजय कपूर। क्या होगा इसका आंसर चौवन नंबर का? तो चौवन नंबर का आंसर होगा डी ऑप्शन, संजय कपूर। ठीक है ना, संजय कपूर इसका आंसर हो जाएगा।
चलते हम लोग ए आई सी एफ के इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। तो ए आई सी एफ का फुल फॉर्म होता है ऑल इंडिया चेस फेडरेशन और अखिल भारतीय शतरंज महासंघ। इसका स्थापना हुआ तो उन्नीस सौ इक्यावन में और हजारों बार इसका स्थापना वर्ष पूछा गया है। मुख्यालय इसका चेन्नई में है, अध्यक्ष संजय कपूर है। ठीक है, पचपन क्वेश्चन, सोमनाथ मंदिर ट्रस्ट के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? नरेंद्र मोदी, अमित शाह, विवेक बिंद्रा, रजनीश अरोड़ा। क्या होगा इसका आंसर? तो पचपन नंबर का आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन, नरेंद्र मोदी। छप्पन नंबर, भारत के वर्तमान में महान्यायवादी का क्या नाम है? अमित शाह, अजय त्यागी, रजनीश कुमार, के के वेणुगोपाल। क्या होगा आंसर? छप्पन नंबर का, तो छप्पन नंबर का आंसर होगा D option. Important point discuss कर लेते हैं, किस चीज़ के बारे में क्वेश्चन था कि भारत के वर्तमान महान्यायवादी का क्या नाम है। तो महान्यायवादी अटॉर्नी जनरल के बारे में क्वेश्चन आपको यहाँ पर दिया हुआ है। इस बार एनटीपीसी में क्वेश्चन पूछा गया था, देश का सर्वोच्च कानून अधिकारी कौन होता है? तो ऑप्शन होगा इसका महान्यायवादी। संविधान के अनुच्छेद छिहत्तर में यानी आर्टिकल छिहत्तर में महान्यायवादी की नियुक्ति के बारे में बताया गया है। महान्यायवादी की नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं, ठीक। और के के वेणुगोपाल भारत के पंद्रहवें महान्यायवादी हैं। वेरियस एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन डीआरडीओ, डीआरडीओ के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? ऑप्शन है आपका किशन पटेल, ये तो सबको पता होगा कि रजी सतीश रेड्डी जो इसका है अध्यक्ष है, सत्तावन नंबर का बी ऑप्शन। चलते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं डीआरडीओ के बारे में, क्या दिया हुआ है? दिया हुआ है। तो डीआरडीओ का इंपॉर्टेंट पॉइंट है defence research and development organisation, ठीक है। और इसका हिंदी में फुल फॉर्म होगा रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन। स्थापना इसका हुआ था उन्नीस सौ अट्ठावन में और मुख्यालय इसका है नई दिल्ली में और अध्यक्ष जी सतीश रेड्डी। सारा का सारा पॉइंट इंपॉर्टेंट है। अगला, देश के पहले लोकपाल कौन नियुक्त हुआ है? ऑप्शन है अजय त्यागी, पिनाकी चंद्र घोष, रजनीश कुमार, संजय बंसल। क्या होगा इसका आंसर? तो इसका आंसर होगा पिनाकी चंद्र घोष, पिनाकी चंद्र घोष। चलते पिनाकी चंद्र घोष तो बना है, तो इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। तो पिनाकी चंद्र घोष भारत के पहले लोकपाल बने हैं। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम के लिए, क्योंकि पहली बार बना है तो एग्जाम में पूछा जाएगा। तो भारत के लोकपाल का स्थापना 19 मार्च 2019 को हुई थी। क्वेश्चन इस बार एनटीपीसी के एग्जाम में आया हुआ था। भारत में लोकपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं और लोकपाल की स्थापना सर्वप्रथम स्वीडन में की गई थी। तो ये क्वेश्चन पूछ सकता है कि प्रथम बार लोकपाल की नियुक्ति कहाँ पर की गई थी? तो स्वीडन में किया गया था, ठीक है।
उनसठ नंबर क्वेश्चन, किसे सीमा सड़क संगठन, किसे सीमा सड़क संगठन यानी ब्रो, बरो का नया महानिदेशक नियुक्त किया गया है? तो ऑप्शन आपके सामने है, क्या है? विकास गुप्ता, विनय महाजन, ऋषि वर्मा और राजीव चौधरी। क्या होगा इसका आंसर उनसठ नंबर का? तो उनसठ नंबर का आंसर डी ऑप्शन होगा, राजीव चौधरी। ठीक है, बीआरओ के बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। बीआरओ का तो बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन, सीमा सड़क संगठन, इसका स्थापना हुआ तो उन्नीस सौ साठ में, मुख्यालय है नई दिल्ली में, अध्यक्ष यानी कि महानिर्देशक कौन है? राजीव चौधरी इसका महानिर्देशक है। ठीक, इसका महानिर्देशक कौन है? इसका महानिर्देशक है राजीव चौधरी। अगला क्वेश्चन, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल सीआईएसएफ के नए महानिदेशक ने डीजी कौन नियुक्त हुआ है? ऑप्शन है सुबोध कुमार जायसवाल, सुनीत शर्मा, जयप्रकाश, विवेक बिंद्रा। क्या होगा साठ नंबर का आंसर? सुबोध कुमार जायसवाल। ठीक है, सुबोध कुमार जायसवाल इसका आंसर हो जाएंगे। ए सभी सभी नहीं है। विवेक बिंद्रा कहाँ से आ गया? सब तो होगा ही नहीं, सब होगा ही नहीं। होगा कौन? सुबोध कुमार जायसवाल। चलते सी I S F की इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। तो सी I S F का फुल फॉर्म होता है सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल। स्थापना 10 मार्च उन्नीस सौ उनहत्तर को इंपॉर्टेंट है। मुख्यालय नई दिल्ली में, अध्यक्ष राजेश रंजन और महानिदेशक इसका है सुबोध कुमार जायसवाल। ठीक है, अगला क्वेश्चन इकसठ नंबर क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद यानी आईसीसी के नए अध्यक्ष कौन हुआ है? Greg Barclay, Kapil Dev, Brian Lara, Ricky Ponting. तो क्या होगा इसका आंसर? ग्रेग बैकरेल। इसका आंसर ए नंबर हो जाएगा। ठीक है, चलते हैं आईसीसी के बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। तो आईसीसी की जो स्थापना हुआ था 1909 में हुआ था। ठीक है, तो आईसीसी का फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिलिंग, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद। स्थापना 15 जून 1909, मुख्यालय दुबई यूएई में है और अध्यक्ष है ग्रेग बैकरेल है। ठीक है, ये सब का सब इंपॉर्टेंट पॉइंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। अगला क्वेश्चन, भारत के नए सैन्य अभियान महानिदेशक कौन नियुक्त हुए हैं? संजय बंसल, बी एस राजू, रजनीश कुमार, अजय त्यागी। क्या होगा इसका आंसर? तो बासठ नंबर का आंसर हो जाएगा B option, B S Raju. क्या जाएगा? बी एस राजू इसका आंसर हो जाएंगे। ठीक है, चलते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं डीजीएमओ के बारे में। तो डीजीएमओ का फुल फॉर्म होता है director general of military operations, सैन्य अभियान महानिदेशक, और महानिदेशक इसका बी एस राजू है। ठीक है, डीजीएमओ का महानिदेशक कौन है? B S Raju.
अगला क्वेश्चन है, भारत के वर्तमान में उपराष्ट्रपति कौन है? ये आसान क्वेश्चन है, वेंकैया नायडू, कुछ करना है नहीं इसमें। इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर लेते उपराष्ट्रपति के बारे में। तो वेंकैया नायडू भारत के तेरहवें उपराष्ट्रपति हैं, ठीक। और राज्यसभा के उपसभापति भी यही होते, उपराष्ट्रपति होते हैं। अनुच्छेद तिरसठ में उपराष्ट्रपति के पद के बारे में चर्चा किया गया है। चौंसठ नंबर क्वेश्चन, भारतीय युवा कांग्रेस यानी आईएनसी के नए अध्यक्ष कौन नियुक्त हुए हैं? ऑप्शन है राहुल गांधी, प्रियंका गांधी, मनमोहन सिंह और बीवी श्रीनिवास। क्या होगा इसका आंसर? चौंसठ नंबर का आंसर हो जाएगा D option, Srinivas, BV Srinivas. चलते इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं आईएनसी के बारे में। तो आईएनसी की फुल फॉर्म होता है इंडियन नेशनल कांग्रेस, ठीक। इसका स्थापना हुआ था 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी को, मुख्यालय है नई दिल्ली में, चिन्ह है पंजा छाप, हाथ छाप, अध्यक्ष सोनिया गांधी। पैंसठ नंबर क्वेश्चन, आसान सा क्वेश्चन है, बीसीसीआई के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? यहाँ से हम तीन चार क्वेश्चन सही करेंगे। देखिए तो सौरभ गांगुली था ही, सब पता होगा वाली बात। चलते हैं हम इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस करते हैं, क्या क्या है इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए तो भारत में क्रिकेट मैच बीसीसीआई रेगुलेट करते हैं। बीसीसीआई का फुल फॉर्म होता है border of control for cricket in India, ठीक है। भारतीय क्रिकेट नियंत्रण बोर्ड, स्थापना उन्नीस सौ अट्ठाईस में हुआ था, मुख्यालय मुंबई में है। अध्यक्ष है इसका सौरभ गांगुली। उपाध्यक्ष पूछा जाएगा एग्जाम में तो महिमा वर्मा है। अध्यक्ष सबको पता रहता है, उपाध्यक्ष के बारे में आप पता कर लेना चाहिए कि महिमा वर्मा उपाध्यक्ष है, ठीक। और सचिव कौन है यहाँ पर? तो जैसा। छियासठ नंबर क्वेश्चन, भारतीय स्टेट बैंक के नए अध्यक्ष कौन हुए? तो सबको पता होगा दिनेश कुमार खारा अध्यक्ष है, ठीक। चलते एसबीआई के बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। तो एसबीआई का फुल फॉर्म होता है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया और भारतीय स्टेट बैंक। इसका स्थापना हुआ था एक जुलाई उन्नीस सौ पचपन को, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। मुख्यालय मुंबई में है। इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया का नाम बदलकर उन्नीस सौ इक्कीस में क्या कर दिया गया था, ठीक है। और टैगलाइन इसका है the banker to every Indian, Dinesh Kumar Khara इसका अध्यक्ष है। और एमडी कौन है इसका? एमडी बहुत इंपॉर्टेंट है, एमडी पूछ सकते हैं एग्जाम में कि S C B, S B I का एमडी कौन है, तो अश्विनी भाटिया इसका एमडी होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड, राष्ट्रीय राष्ट्रीय डेयरी विकास board N D D B के नए अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका वर्षा जोशी। क्या हो जाएगा? वर्षा जोशी, ठीक है, वर्षा जोशी इसका आंसर हो जाएगा। भारतीय सेना को प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो उपेंद्र द्विवेदी, राकेश कुमार, धीरज वर्मा, आलोक शर्मा। क्या होगा इसका आंसर? अड़सठ नंबर का, तो अड़सठ नंबर का आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन, उपेंद्र द्विवेदी, ठीक है। चलते अगला क्वेश्चन पे।
भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो के अध्यक्ष कौन है? संजय बंसल, आदित्य ठाकरे, के सिवान, अजय पटेल। क्या होगा इसका आंसर? उनहत्तर नंबर का, तो उनहत्तर नंबर का आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन, के सिवान, इसरो। चलिए इसरो के बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। तो इसरो का फुल फॉर्म होता है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन, मुख्यालय बंगलुरु कर्नाटक में है। स्थापना पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को हुआ था और संस्थापन विक्रम साराभाई है, अध्यक्ष के सिवान है। ठीक, अध्यक्ष ये सब सब क्या है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, सारा सब कुछ याद करना चाहिए आपको, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट ये सब है। तो अगला क्वेश्चन पे, इंडियन मेडिकल एसोसिएशन नए राष्ट्रीय अध्यक्ष कौन बने हैं? डॉक्टर जयलाल, विकास गुप्ता, विवेक बिंद्रा और वी मुरलीधर। क्या होगा इसका आंसर सत्तर नंबर का? तो सत्तर नंबर का आंसर होगा डॉक्टर जयलाल। ठीक है, इकहत्तर नंबर क्वेश्चन कि नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन है? संजय पायलट, आदित्य शर्मा, डॉक्टर राजीव कुमार, इनमें से कोई नहीं। क्या होगा इकहत्तर नंबर का? तो इकहत्तर नंबर का हम लोग सब जानते हैं कि राजीव कुमार इसका क्या होगा, आंसर हो जाएंगे। सब क्या गलत है, राजीव कुमार इसका आंसर होंगे। इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं नीति आयोग के बारे में। तो नीति आयोग की स्थापना हुआ था योजना आयोग के स्थान पर। ठीक है, तो नीति आयोग का स्थापना हुआ 2015 में, मुख्यालय नई दिल्ली में, अध्यक्ष नरेंद्र मोदी, उपाध्यक्ष राजीव कुमार। बहत्तर नंबर क्वेश्चन, देश के नए नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक कौन बने हैं? तुषार मेहता, अजय बांगा, स्मृति ईरानी, गिरीश चंद्र मुर्मू। क्या होगा इसका आंसर बहत्तर नंबर का? तो बहत्तर नंबर का आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, गिरीश चंद्र मुर्मू। ठीक है, चलते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं सीएजी के बारे में। नहीं दिया है ना, कोई बात नहीं। नेशनल कैडेट कोर एनसीसी के नए महानिदेशक कौन बने हैं? कुलदीप सिंह, वीरेंद्र पठानिया, अमनदीप भल्ला, गुरबीर पाल सिंह। क्या होगा इसका तिहत्तर नंबर का? तो तिहत्तर नंबर का आंसर डी ऑप्शन होगा, गुरबीर पाल सिंह। चौहत्तर नंबर, हॉकी इंडिया के नए अध्यक्ष कौन नियुक्त हुआ है? सुनील गावस्कर, बलबीर सिंह, धनराज पिल्ले, ज्ञानेंद्र निगम। क्या होगा आंसर इसका चौहत्तर नंबर का? तो चौहत्तर नंबर का आंसर हो जाएगा आपका डी ऑप्शन, ज्ञानेंद्र निगम। इस सभी क्वेश्चन के इंपॉर्टेंट पॉइंट जानने की कोई जरूरत नहीं है। भारतीय सॉफ्टबॉल महासंघ की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? अजय त्यागी, विवेक बिंद्रा, संदीप शर्मा, नीतल नारंग। क्या होगा इसका आंसर पचहत्तर नंबर का? तो पचहत्तर नंबर का आंसर डी ऑप्शन, नीतल नारंग। भारतीय सॉफ्ट है, देखिए सॉफ्ट है इसीलिए नीतल है।
छिहत्तर नंबर, भारतीय थल सेना का अध्यक्ष कौन है? सुरेश ठाकुर और जनरल मनोज मुकुंद नरवाने, किशन शर्मा, अजय त्यागी। क्या होगा इसका आंसर छिहत्तर नंबर का? तो छिहत्तर नंबर का जनरल मनोज मुकुंद नरवाने। सतहत्तर नंबर इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं भारतीय थल सेना के बारे में। तो भारतीय थल सेना मुख्यालय नई दिल्ली में है और थल सेना दिवस बहुत इंपॉर्टेंट है, कितनी बार एग्जाम पूछा गया पता ही नहीं। पंद्रह जनवरी को लेकिन मनाया जाता थल सेना दिवस, बहुत बार पूछा गया है, करोड़ों बार पूछा गया होगा एग्जाम में। थल सेना अध्यक्ष है मनोज मुकुंद नरवाने, ठीक। सतहत्तर नंबर, भारतीय नौसेना अध्यक्ष कौन है? ठीक है, तो एडमिरल अब्दुल खान नहीं, एडमिरल सुमीर बाला, सुमीर शर्मा नहीं, एडमिरल अजय पटेल नहीं। क्या होगा आंसर? एडमिरल करमवीर सिंह। ठीक, अगला क्वेश्चन अठहत्तर नंबर, भारत सॉरी रेलवे सुरक्षा बल आरपीएफएस के महानिदेशक कौन बने हैं? क्या होगा अठहत्तर नंबर का आंसर? तो अठहत्तर नंबर का आंसर होगा सी ऑप्शन, अरुण कुमार। क्या होगा? अरुण कुमार इसका आंसर हो जाएंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, संघ लोक सेवा आयोग यूपीएससी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? किशन पटेल, सोहन बंसल, प्रदीप कुमार जोशी। ठीक, प्रदीप कुमार जोशी बने यूपीएससी के नए अध्यक्ष। इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं यूपीएससी के बारे में। यूपीएससी फुल फॉर्म होता है यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, संघ लोक सेवा आयोग। स्थापना एक अक्टूबर 1926, बहुत पुराने समय में स्थापना हुआ था, उन्नीस सौ छब्बीस में स्थापना हुआ था। मुख्यालय नई दिल्ली में, अध्यक्ष प्रदीप कुमार जोशी। आज का एक अंतिम क्वेश्चन है, अस्सी number question, athletics federation of India के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? एडमिरल सुमीर बाला, रमेश बवाती और भार्गव दासगुप्ता, आदित्य जोशी। क्या होगा आंसर इसका अस्सी नंबर का? एडमिरल सुमीर बाला। ठीक है, आज के अस्सी, आज हम अस्सी क्वेश्चन तक किए हैं। हम लोग पहला सेशन 145 किए, दूसरा सेशन पैंतालीस सौ अस्सी किए हैं। तो दूसरा सेशन हम लोग यहीं एंड करते हैं, ठीक है।